आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आज की तीन बड़ी अपडेट के बारे में, जिसमें आपके लिए grade card भी अपडेट किया गया है। साथ ही साथ बात करेंगे कि क्या जून 2023 के रिजल्ट की अब और अपडेट्स नहीं आएंगी, फाइनल अपडेट्स आपके लिए जारी कर दी गई है या फिर अभी भी और अपडेट्स आने की आपके लिए चांस है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट आज की वीडियो होने वाली है, आप इस वीडियो को इसलिए पूरा जरूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं आज की सबसे बड़ी अपडेट के बारे में और आज आपके लिए grade card एक बार फिर से अपडेट कर दिया गया, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि 9 दिसंबर 2023 तक का स्टेटस आपके लिए grade card में अपडेट कर दिया गया है। इसका मतलब ये है कि इससे पहले 9 दिसंबर 2023 से पहले अगर आपके रिवैल्यूएशन के रिजल्ट की, असाइनमेंट के रिजल्ट की, थ्योरी एग्जाम के रिजल्ट की, प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट किसी की भी अपडेट आई है, किसी का भी रिजल्ट आया है, तो आप अपना grade card चेक कर सकते हैं कि grade card में आपके उस सब्जेक्ट के मार्क्स अपडेट किए गए या फिर नहीं। 9 दिसंबर 2023 को आपके लिए एक बार फिर से grade card update किया गया। इससे पहले 6 दिसंबर को भी grade card update किया गया था। तो grade card की अपडेट जो है वो लगातार नॉर्मली हर 3 दिन 4 दिन के बाद आती हैं और उसी तरीके से आपके लिए डिक्लेयर की जा रही है। grade card का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। वहां पर आपको अपना इनरोलमेंट नंबर और अपना कोर्स कोड सही डालकर आप अपना जो grade card है उसको चेक कर सकते हैं। रिवैल्यूएशन का रिजल्ट आपका काफी दिनों के बाद अपडेट किया गया है। इससे पहले रिवैल्यूएशन की जो लास्ट अपडेट आई थी वो आपकी 1 दिसंबर 2023 को आई थी, यानी कि पूरे 9 दिन के बाद आपके लिए एक बार फिर से रिवैल्यूएशन का रिजल्ट अपडेट किया गया है और आपके लिए 9 दिसंबर 2023 को एक बार फिर से रिवैल्यूएशन के रिजल्ट का स्टेटस अपडेट कर दिया गया है। अगर आपने जून 2023 के लिए अपना रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरा था, जून 2023 में थ्योरी एग्जाम का कोई रिजल्ट आया था जिससे आपको लगता था कि आपके ज़्यादा मार्क्स आने चाहिए और आपने रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरा था, तो आपका जो रिवैल्यूएशन का रिजल्ट है वो यहाँ पर डिक्लेयर किया गया है, जिसको आप एक बार फिर से अपडेट एक बार देख सकते हैं। वैसे ज़्यादातर स्टूडेंट अब ऐसे जिनका रिवैल्यूएशन का रिजल्ट भी अब डिक्लेयर किया जा चुका है, तो हो सकता है कि अब रिवैल्यूएशन के रिजल्ट की भी आपको कम ही अपडेट देखने को मिले, क्योंकि आप जानते हैं कि दिसंबर शुरू हो चुका है और जनवरी के महीने के लास्ट वीक से आपकी जो दिसंबर 2023 है उसके रिजल्ट की अपडेट्स आना शुरू हो जाएंगी और नए सेशन के बारे में, नए सेशन के रिजल्ट, असाइनमेंट, इन सब की पूरी प्रक्रिया चालू हो जाएगी। तो इसलिए रिवैल्यूएशन के रिजल्ट की भी अब बहुत ही कम अपडेट्स और आएंगी और आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। आज आपके लिए जून 2023 के थ्योरी एग्जाम रिजल्ट की भी नई अपडेट जारी की गई। इसकी लास्ट अपडेट भी 1 दिसंबर 2023 को ही आई थी और उस समय ये लगा था कि आपका जो जून 2023 का theory exam result है वो कंप्लीट हो चुका है और अब हो सकता है कि आपको और अपडेट्स इसकी देखने को ना मिले, लेकिन 9 दिन के बाद आपके लिए एक बार फिर से अपडेट जारी की गई है और 9 दिसंबर को आपके लिए जून 2023 के theory exam result की एक और अपडेट जारी की गई है। वैसे अब लगभग सभी स्टूडेंट का जो theory exam result है उसको डिक्लेयर कर दिया गया है, लेकिन अभी भी अगर कोई स्टूडेंट है जिसका कोई सब्जेक्ट है जो कि रहता है और theory exam उसका result उसका डिक्लेयर नहीं किया गया था, तो वो एक बार फिर से अपना result चेक कर सकता है। और जून 2023 में अब आपको अपडेट तो देखने को मिलेंगी, यानी कि स्टेटस जरूर अपडेट होता रहेगा। 9 दिसंबर हो सकता है 15 दिसंबर या 16 दिसंबर को नई अपडेट आ जाए, लेकिन result जो है वो अब ज़्यादातर स्टूडेंट का ऑलरेडी अपडेट किया जा चुका है। तो अब इसमें सिर्फ आपको ये डेट बदलती रहेगी, लेकिन आपको result देखने के लिए अब शायद ही मौका मिले, क्योंकि अब लगभग सभी स्टूडेंट का जो theory exam result है उसको अपडेट कर दिया गया है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।